Okay, so last lecture में हम लोगों ने डिस्कस किया था टेबल्स एंड फॉर्म्स बनाने, और आज मैंने कहा था कि मैं आपको लैंग्वेज एक्चुअली क्यूरी सिखाना बनाना सिखाऊंगा एसक्यूएल लैंग्वेज के अंदर, ठीक है। So if you guys remember, if you guys remember, so हम एसक्यूएल लैंग्वेज क्या थी, स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज, और हमने कहा था कि जब भी आपको डेटाबेसेस के साथ डील करना है तो आपको या इंटरेक्ट करना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक लैंग्वेज लिखनी पड़ेगी जिस लैंग्वेज का नाम क्या है, स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज, ठीक है। अभी तक हमने एसक्यूएल लैंग्वेज लिखी नहीं, लेकिन एसक्यूएल लैंग्वेज यूज हो रही थी, क्योंकि जैसे अगर आप लोगों ने देखा कि लास्ट टाइम जब मैंने फॉर्म्स बनाए तो वो जो फॉर्म्स हमने बनाए या जो हमने टेबल्स बनाए थे उन टेबल्स के पीछे एसक्यूएल लैंग्वेज अपने आप लिखी जा रही थी, ठीक है। बट आज आप खुद एसक्यूएल लैंग्वेज देखोगे किस तरह से हम लिखेंगे, ठीक है, एंड फिर उसे किस तरह से हम लोगों ने यूटिलाइज करना है, ठीक है। सो लास्ट टाइम हमने एक डेटाबेस बनाया था एसएमएस नाम से। सो मैं यहाँ पे ओपन एंड एग्जिस्टिंग डेटाबेस में जाके एसएमएस सेलेक्ट कर रहा हूँ Libra Office में, ठीक है। अगेन अगर किसी ने लेक्चर्स पुराने मिस किए हैं तो वो प्लेलिस्ट में वीडियोस रिकॉर्डेड है यूट्यूब पे चैनल पे, तो आप उसको देख सकते हैं, रेफर कर सकते हैं, then आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी समझने में, ठीक है। सो मैं डेटाबेस यहाँ पे अब ओपन कर रहा हूँ एंड अब मुझे बेसिकली लिखनी है क्यूरीज। क्या लिखनी है? क्यूरीज। अगर आपको याद हो हमने टेबल बनाया था, और टेबल अगर मैं यहाँ पे ओपन करूं तो मेरे टेबल का जो नाम है that is student underscore detail, ठीक है। सो, अगर आपको याद हो हमने ये टेबल बनाया था, हमने सिक्स रिकॉर्ड्स इंसर्ट किए थे इसमें। We have roll number, name, course duration, contact number, email ID, ठीक है। सो ये हमने डेटा देखा था, ठीक है। अब हम देखते हैं कि एसक्यूएल क्यूरी के थ्रू, एसक्यूएल एसक्यूएल क्यूरी के थ्रू किस तरह से हम लोगों ने इस डेटा को व्यू करना है अलग-अलग तरीके से, ठीक है। क्योंकि आपको समझना पड़ेगा कि let's suppose अगर आपका डेटा स्टोर है तो उसे देखने वाले लोग अलग-अलग हैं, तो जितने भी लोग होंगे उसको उसे अलग-अलग तरीके से अपनी जरूरत के हिसाब से वो उसमें से इंफॉर्मेशन रिट्रीव करना चाहेंगे, ठीक है। जैसे हमने स्टार्टिंग में ही कहा था डेटा which is stored, तो ये स्टोर है डेटा मेरा, लेकिन इसमें से जो मुझे चाहिए वो है इंफॉर्मेशन। तो इंफॉर्मेशन रिट्रीव करने के लिए, ठीक है जी, हमें उसे कन्वर्ट करना है डेटा को इंफॉर्मेशन में, तो उसके लिए हम आज कुछ कमांड सीखेंगे एसक्यूएल की, ठीक है, और फिर देखते हैं कि हमारा डेटा किस तरह से हम रिट्रीव करते हैं। सो कमांड लिखने के लिए यहाँ पे क्यूरीज नाम की एक टैब है, आप क्यूरीज टाइप टैब में जाएंगे और क्यूरीज टैब के अंदर जाके आप यहाँ पे क्लिक करेंगे create query in SQL view. So आप इसे डबल क्लिक करेंगे, ठीक है, और इतने एरिया के अंदर अब आप अपनी क्यूरी लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली क्यूरी जो हम लिखने जा रहे हैं कि मुझे let's suppose अगर पूरा टेबल देखना है आउटपुट में, कंप्लीट टेबल यानी ऑल कॉलम ऑल रोज, ठीक है जी, तो हम क्या लिखेंगे स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज में कि मुझे सारा का सारा टेबल शो किया जाए। तो सबसे पहला कीवर्ड, कीवर्ड यानी जो रिजर्व्ड वर्ड है इस काम के लिए, वो आपने लिखना है सेलेक्ट। तो जब भी डेटा देखना है तो एसक्यूएल में हम कौन सा वर्ड यूज करेंगे, Select. Clear? Now let's suppose if I want to view all columns, जितने भी कॉलम्स हैं, then I have to use a keyword star. तो आप कीबोर्ड से अपना स्टार बटन प्रेस करेंगे जो एट की के ऊपर अगर आप देखेंगे कीबोर्ड लेआउट में नॉर्मली होता है। And then you have to use a word from and then table name. जैसे हमारे टेबल का नाम था student detail, so you will type student detail semicolon. ठीक है जी, राइट। अब ये आपकी कमांड है जो जब आप रन करेंगे तो आपको पूरा का पूरा टेबल शो करेगी। इसे रन करने के लिए आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो एक रन क्यूरी नाम का बटन है। ऑल्टरनेटिवली एक शॉर्टकट दिया गया F5। सो अगर आप कीबोर्ड से F5 भी प्रेस करेंगे तब भी ये क्यूरी एग्जीक्यूट हो जाएगी। सो मैं ये क्यूरी रन करता हूँ एंड जैसे मैं क्यूरी रन करूँगा आप देखेंगे वो आपको पूरा का पूरा टेबल दिखा देगा। तो ये आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई। जैसे आप देखना चाहते थे, किसी ने आपसे कहा कि हमारे पास जितने स्टूडेंट्स हैं उनके सारे रिकॉर्ड दिखा दो, तो आप क्या क्यूरी चलाओगे? Select star from table name. यहाँ तक पहले बताओ क्लियर है? यहाँ तक क्लियर या किसी को कोई doubt?
Yes sir.
Okay, so ये क्यूरी आप क्लिक लीजिए, फोटो क्लिक कर लीजिए या लिख लीजिए। ठीक है जी, मैं ग्रुप में भी शेयर कर दूँगा इन क्यूरीज को। ठीक है, ओके। सेकंड, let's suppose अगर मैं कहूँ कि मुझे सारे स्टूडेंट्स का रोल नंबर एंड नेम दिखाओ, मुझे उनका कोर्स नहीं देखना, ड्यूरेशन नहीं देखनी, मुझे सारे स्टूडेंट्स का क्या देखना है, रोल नंबर एंड नेम। ठीक है, सो आप किस तरह से लिखेंगे? आप लिखेंगे सेलेक्ट, क्योंकि जब भी डेटा व्यू करना है, इंफॉर्मेशन देखनी है, तो हमें सेलेक्ट लिखना ही है। उसके बाद हम डबल कोट्स में लिख रहे हैं रोल नंबर, कॉलम का name, comma name, from table का नेम। सो हमारे पास टेबल का नाम क्या है? स्टूडेंट अंडरस्कोर डिटेल। ठीक है, अब मैं अगर इसको एग्जीक्यूट करूँ तो आप देखोगे सिर्फ वो मुझे क्या दिखा रहा है, रोल नंबर एंड नेम। ठीक है, सारे स्टूडेंट्स का roll number and name. So let's मैं आपको कहता हूँ कि आप फॉर एग्जांपल आप मेरे स्कूल में काम कर रहे हैं और मैं आपको कहता हूँ कि मुझे एक लिस्ट निकाल के दिखाओ जिसमें बच्चों के रोल नंबर और नेम हो, तो आप डेटाबेस में ये कमांड चलाएँगे, select roll number comma name from जो भी आपके टेबल का नाम है। जैसे हमारे इस केस में टेबल का नाम है स्टूडेंट अंडरस्कोर डिटेल, तो आपने यहाँ पे स्टूडेंट अंडरस्कोर डिटेल लिखना है। ठीक है जी, राइट, ओके। अब यहाँ पे आपने देखा मैंने डबल कोट्स डाले, तो अगर मैं डबल कोट्स ना डालूं, let's suppose, ठीक है, तो यहाँ पे देखता हूँ मैं इसको रन करके क्या कोई डिफरेंस आता है, तो कोई डिफरेंस नहीं आ रहा। तो डबल कोट्स क्यों डाले मैंने, वो अभी ऑप्शनल है, वो कहाँ पे जाके कंपलसरी होंगे आगे जाके हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी जब आप कॉलम के नेम्स लिखें तो डबल कोट्स डालना कंपलसरी नहीं है। आप लिख सकते हैं select column name ठीक है जी, जो भी आप देखना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ मुझे रोल नंबर भी दिखाओ, नेम भी दिखाओ एंड साथ में मुझे कॉन्टैक्ट नंबर भी दिखाओ। सो I write contact number, ठीक है। अब अगर इस कमांड को हम एग्जीक्यूट करेंगे तो हमारे पास तीनों चीजें आ रही हैं, रोल नंबर भी, नेम भी एंड कॉन्टैक्ट नंबर भी, ठीक है जी। अब जो क्यूरी अब मैंने यहाँ पे लिखी है, इसे हम क्यूरी बोल रहे हैं, तो जो क्यूरी हमने यहाँ पे लिखी है उस क्यूरी को आप अगर ध्यान से देखें तो अभी तक जितने भी रिकॉर्ड हमने लिखे हैं, जितने भी रिकॉर्ड, ठीक है, उनमें कहीं पे भी अभी अब ऐसा नहीं हुआ है कि कोई हमने रिकॉर्ड फिल्टर किया हो, रिकॉर्ड सारे ही आ रहे हैं। तो अगर सिक्स स्टूडेंट्स हैं तो सिक्स के सिक्स ही आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन अभी जो अभी हमने मैनिपुलेशन की है वो कॉलम टर्म में की है कि जैसे स्टार लिखा तो सारे कॉलम आ गए, कोई स्पेसिफिक कॉलम देखना है तो रोल नंबर आ गया, ठीक है। सो किसी ने कहना था कि मुझे रोल नंबर दिखाओ और ये नेम दिखाओ सारे बच्चों के और कॉन्टैक्ट नंबर दिखाओ। सो मैं यहाँ पे लिख दूँगा select name comma contact number, that's it. बहुत सिंपल कमांड्स हैं। क्लियर यहाँ तक?
Yes sir.
ठीक है। अच्छा, कई बार ऐसा होगा, कई बार ऐसा होगा कि मुझे जो कोई डेटा, जो इंफॉर्मेशन देखनी है वो मुझे किसी ऑर्डर में चाहिए। आप सबको पता होगा असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। So ascending smallest to largest and descending largest to smallest. तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ नेम वाइज डेटा आए असेंडिंग ऑर्डर में, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ जैसे सेलेक्ट स्टार, स्टार का मतलब ऑल कॉलम। अगर आपको ऑल नहीं देखने तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आप कॉमा डाल के स्पेसिफिक कॉलम भी बता सकते हैं। इस केस में मैं सारे कॉलम ले रहा हूँ। Select star from student detail, order by लिखना है, कौन सा कीवर्ड यूज करना है, ऑर्डर बाय कीवर्ड यूज करना है। And in order by keyword you have to tell कि कौन सा कॉलम। सो let's suppose मैं कह रहा हूं यहाँ पे, सो let's suppose मैं यहाँ पे कह रहा हूं कि मेरे पास नेम कॉलम है, असेंडिंग ऑर्डर में डेटा दिखाओ, ठीक है। अब मैं ये क्यूरी रन करता हूं, ठीक है जी। अब ध्यान से देखो, डेटा नेम वाइज आ रहा है असेंडिंग ऑर्डर में। तो डी सबसे छोटा है, उसके बाद एच then are, तो इस तरह से डेटा आ रहा है हमारे पास, ठीक है। Clear? So this is basically ascending order. अगर मैं यहाँ पे जाके बोल दूँ descending, so I will write D E S C descending order, ठीक है। सो अब अगर मैं इसे एग्जीक्यूट करूँ तो डेटा देखो, डेटा कैसे आ रहा है, डिसेंडिंग ऑर्डर। सो we से लेके डी, इस तरह से डेटा स्टोर हो रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जाके लिख दूँ order by let's suppose duration ascending, तो अब आप देखोगे वो कोर्सेज जो कम ड्यूरेशन के हैं वो पहले आ रहे हैं, जैसे टू टू मंथ्स वाले, देन थ्री मंथ्स वाले, देन फोर मंथ्स वाले, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जाके लिखता हूँ ड्यूरेशन जो है डिसेंडिंग, और अगर हम इसे रन करें तो आप देखोगे सेकंड डिसेंडिंग ऑर्डर में रिकॉर्ड दिखाए जा रहे हैं। क्लियर? तो जिस भी फॉर्म में आपने डेटा देखना है, राइट, तो उस केस में आपको इस तरह से करना पड़ेगा। ठीक है, now in case of जैसे रोल नंबर है, ठीक है जी, सो हमने यहाँ पे जाके यूज किया रोल नंबर डिसेंडिंग, तो आप देखोगे अब डिसेंडिंग ऑर्डर में रोल नंबर्स हमारे पास यहाँ पे आ रहे हैं। क्लियर? सो डिसेंडिंग ऑर्डर में डेटा हमारे पास आ रहा है। ठीक है, सो ये सेकंड कमांड है जो आपको पता होनी चाहिए कि अगर आपको डेटा किसी स्पेसिफिक ऑर्डर में देखना है तो आपको असेंडिंग या डिसेंडिंग कमांड यूज करनी है। क्लियर?
एक्सक्यूज मी सर.
हाँ जी
सर यहाँ पे तो एक ही रो आप जैसे रोल नंबर लिख दिया सिर्फ रोल नंबर ही आ रहे हैं ऐसे नहीं कर सकते जैसे आपको रोल नंबर डिसेंडिंग ऑर्डर में चाहिए और ड्यूरेशन असेंडिंग में।
बेटा, रोल नंबर देखो यूनिक है ना, रोल नंबर तो यूनिक है, डेटा थोड़ा चेंज हो जाएगा। सर रोल नंबर सिक्स है तो सिक्स रोल नंबर जो है उसका नाम क्या है, सिमरन, और उसका कोर्स क्या है, सीक्वल ज्वाइन किया, उसकी ड्यूरेशन क्या है टू, तो उसकी ड्यूरेशन फोर थोड़ा हो जाएगी, ड्यूरेशन तो उसकी टू ही रहेगी ना जो कोर्स उसने ज्वाइन किया। आप वहाँ पे ये काम कर सकते हो, वहाँ पे आप ये काम कर सकते हो जहाँ पे आपके पास आई से let's suppose कि कंटेंट डुप्लीकेट है।
ओके सर।
जैसे for example, so if I say order by course ascending, let's suppose, and we'll see, and I'll say duration descending. इसको एक बार रन करके देखते हैं, we have an answer. अब ध्यान से देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे देखो जो कोर्स है, ठीक है जी, वो असेंडिंग में हो गया, पहले जे आता है, फिर एस आता है, फिर डब्ल्यू आता है। क्लियर? ठीक है जी। जहाँ पे कोर्स सेम है, जैसे दो जावा के कोर्स है यहाँ पे, दमन ने भी ज्वाइन किया, राजेश ने भी ज्वाइन किया, लेकिन पहले दमन को दिखाया गया फिर राजेश को। क्यों? क्योंकि ड्यूरेशन हमने क्या कर दी थी, डिसेंडिंग। अरे बात समझ में कि जहाँ पे कोर्स सेम हो गया वहाँ पे उसने ड्यूरेशन बेस पे क्या कर दिया, सॉर्ट कर दिया। ठीक है, पहले फोर वाला आ रहा है फिर टू वाला आ रहा है। ठीक है, तो इस तरह से आप ये कर सकते हो। ठीक है, ये ऑप्शन आपके
सर बट यहाँ पर ये कॉन्ट्रडिक्ट नहीं हो रहा।
क्या कॉन्ट्राडिक्ट हो रहा है बेटा?
सर जैसे ड्यूरेशन है वो पूरी तरह डिसेंडिंग में नहीं है, वो कोर्स को देख कर फिर डिसेंडिंग में जा रही है।
हाँ जी बेटा, तो ये मेरी रिक्वायरमेंट है ना, मैंने आपको क्या समझाया कि जब आप अपना डेटा स्टोर करते हो तो डेटा एक ही फॉर्म में स्टोर है, लेकिन उसे देखने वाले लोग हजारों हो सकते हैं ना, तो जो जिस तरीके से देखना चाहता है हर किसी को उस तरह से इंफॉर्मेशन देखने की कमांड बना के दी गई है। ठीक है, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं कहूँ कि मुझे एक एम्प्लॉय का रिकॉर्ड दिखाओ, ठीक है जी, राइट, आ, उसकी सैलरी बेस पे, ठीक है, मुझे उसे रैंक करना है तो मुझे उसे सैलरी बेस पे दिखाओ, तो हो सकता है कि दो एम्प्लॉयज के मुझे रैंक करना है उनको, ठीक है, तो हो सकता है कि तीन चार पाँच लोगों की सैलरी सेम हो। ठीक है जी, तो मैं चाहता हूं जब सैलरी सेम है तो फिर उस केस में किसको पहले दिखाओ जो ज्यादा एक्सपीरियंस्ड है, तो मैंने एक्सपीरियंस केस के ऊपर डिसेंडिंग लगा दिया।
ठीक है? तो उस तरीके से हम डेटा देख रहे हैं। तो ये डिपेंड्स अपॉन कि आपके पास क्या रिक्वायरमेंट आई है कंपनी की, वो आपसे किस तरह से चाहते हैं कि आप क्या इंफॉर्मेशन को दिखाएँ। क्लियर?
Yes sir.
सो ये एक आपके पास कमांड है, ठीक है जी। तो इसमें आप ऑर्डर कर सकते हो। अब हम चलते हैं सेकंड सेक्शन पे। अब हम बात करते हैं कि जहाँ पे मुझे रिकॉर्ड्स के ऊपर फिल्टर लगाना है। अभी क्या हो रहा है, सारे के सारे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, हमारे पास सिक्स रिकॉर्ड्स थे, सिक्स के सिक्स आ रहे हैं, ठीक है जी। अब क्या हो, स्पेसिफिक मुझे कोई रिकॉर्ड देखना है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे देखना है रिकॉर्ड फॉर एग्जाम्पल हर्ष का, ठीक है जी, ठीक है जी। सो हर्ष का रिकॉर्ड मुझे देखना है, ठीक है जी। तो मैं अब क्या कर रहा हूं, मैं यहाँ पे जाऊंगा select star from student detail. तो जब आपको रिकॉर्ड के ऊपर if I से कि फिल्टर करना है, तो एक तरह से हम फिल्टर करना चाह रहे हैं, मुझे एक स्पेसिफिक रिकॉर्ड देखना है, तो आप यहाँ पे कंडीशन यूज कर सकते हैं वेयर, कौन सा कीवर्ड, वेयर, और वेयर के बाद जो आपने फिल्टर लगाना है, जैसे मुझे हर्ष का डेटा देखना है, तो हर्ष किस कॉलम में है, नेम में। सो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, where name is equal to Harsh, ठीक है, सिंगल कोट में, अगर करेक्टर है तो याद रखना सिंगल कोट में लिखना है, and then you execute your command, और आप यहाँ पे देखेंगे आपके पास हर्ष का डेटा आ गया। क्लियर? सो ऐसा ही होता है जब हम बैंक में जाते हैं, हम कहते हैं कि फॉर एग्जांपल हमें हमारी डिटेल दिखाओ, तो जो सामने पर्सन बैठा है वो कहता है कि अपना अकाउंट नंबर दो, ठीक है। या जब आप स्कूल में अपने हेल्प डेस्क पे जाते हो तो आपसे पूछते हैं अपना रोल नंबर बताओ, ठीक है जी। तो जो भी आप एंटर करोगे रोल नंबर स्पेसिफिकली उसी का रिकॉर्ड सामने आ जाएगा। अब जैसे अगर मैं यहाँ पे जाके देखूं कि मुझे दिखाओ डिटेल रोल नंबर थ्री की, ठीक है जी। So roll number I say three and now I will execute it, ठीक है जी। तो आप देखोगे रोल नंबर थ्री का डेटा आ गया हमारे पास, क्लियर, राइट। अब क्योंकि रोल नंबर, अब बड़े ध्यान से देखोगे यहाँ पे मैंने हर्ष के टाइम पे सिंगल कोट डाला था, रोल नंबर के टाइम पे नहीं डाला। वो इसलिए क्योंकि अगर आपका डेटा इंटीजर है तो आपको सिंगल कोट डालने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर वो करेक्टर है तो आपको सिंगल कोट डालना है। तो ये बस याद रखिएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं मुझे उन बच्चों का रिकॉर्ड दिखाओ जिन्होंने सीक्वल कोर्स ज्वाइन किया है। सो मैं यहाँ पे जाके लिख रहा हूँ एसक्यूएल कोर्स, सो एसक्यूएल, ठीक है। अब मैं इसको रन करता हूँ। सो देखो वो सारे बच्चों का रिकॉर्ड आ गया जिन्होंने क्या ज्वाइन किया है, एसक्यूएल कोर्स, ठीक है जी। बट इस केस में अगर आप एसक्यूएल में सिंगल कोट नहीं डालेंगे, बस ये याद रखना है, अगर मैं इसे रन करूंगा तो मेरे पास एरर आएगा, ठीक है, तो ये कमांड नहीं चलेगी। सो याद रखना जब आपने फिल्टर करना है, और फिल्टर अगर आपने करेक्टर बेस में करना है तो सिंगल कोट लगाना जरूरी है, अदरवाइज अगर इंटीजर है तो सिंगल कोट नहीं लगाना, वो सीधा न्यूमेरिक से भी आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा। सो क्लियर यहां तक?
Yes sir.
ठीक है?
Yes sir.
Command को अगर हम एग्जीक्यूट करेंगे तो हमारे पास वो डेटा यहाँ पे हमारे पास आ रहा है। ठीक है जी? राइट अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं कह रहा हूँ कि कोर्स सीक्वल है। ठीक है जी? तो आप देखोगे जब मुझे एग्जैक्टली एक वैल्यू के अगेंस्ट फ़िल्टर करना है तो मैं यहाँ पे कौन सा ऑपरेटर यूज़ कर रहा हूँ? Is equal to देख रहे हैं सब लोग? ठीक है जी? Is equal to operator हम यूज़ कर रहे हैं। अगर let's suppose मुझे मुझे निगेट करना है, मुझे कहना है कि let's suppose SQL course को छोड़ के बाकी सबका डेटा दिखा दो। ठीक है जी? तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे ऑपरेटर नॉट इक्वल टू कौन सा? Not equal to so not equal to आप इस तरह से लिखेंगे angular bracket start angular bracket close and then अगर मैं इसे एग्जीक्यूट करूँगा तो आप देखोगे एसक्यूएल को छोड़ के बाकी सारे बच्चों का रिकॉर्ड आ जाएगा।
Not equal.
ठीक है? So is equal to use करना है जब आपको एग्जैक्टली एक वैल्यू के ऊपर फ़िल्टर लगाना है कि let's suppose हमने कहा roll number is equal to three और where name is equal to Simran और where course is equal to SQL ठीक है जी? और where contact number is equal to this ठीक है? बट अगर हमने उसे फ़िल्टर करके निगेट करना है कि नहीं, मुझे ये कंटेंट नहीं चाहिए, इसके अलावा बाकी रिकॉर्ड्स चाहिए तो फिर आप कौन सा ऑपरेटर यूज़ करेंगे? नॉट इक्वल टू ठीक है? सो ये नॉट इक्वल टू ऑपरेटर आपके पास है। क्लियर ठीक है? ओके नेक्स्ट is क्या हो कि अगर आपको एक से ज़्यादा रिकॉर्ड्स के ऊपर फ़िल्टर लगाना है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ मुझे जावा एंड एसक्यूएल कोर्सेज मुझे उन बच्चों के रिकॉर्ड दिखाए जाएँ जिन्होंने जावा कोर्स भी ज्वाइन किया है एंड एसक्यूएल कोर्स भी ज्वाइन किया है तो फिर इज इक्वल टू नहीं आएगा, फिर इन ऑपरेटर आएगा। कौन सा? इन सो इन के साथ आप पैरेंथेसिस में अपनी लिस्ट दोगे, जो भी आपके पास लिस्ट है, जैसे मेरे पास है एक एसक्यूएल मुझे एसक्यूएल का डेटा दिखाओ एंड let's suppose जावा का डेटा दिखाओ। And then will run it ठीक है जी। तो अब आप देखोगे कि आपके पास जो डेटा आ रहा है, ठीक है, वो एसक्यूएल का भी आ रहा है और जावा का भी आ रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे हम जो ऑपरेटर यूज़ कर रहे हैं वो कौन सा कर रहे हैं? इन ऑपरेटर यूज़ कर रहे हैं। क्लियर क्लियर है यहाँ तक बेटा?
Yes sir.
ठीक है। सेम अगर मैं यहाँ पे निगेट करना चाहूँ, मैं चाहूँ कि मैं चाहता हूँ कि एसक्यूएल एंड जावा को छोड़ के, ठीक है, बाकी जितने रिकॉर्ड्स हैं वो आ जाएँ, तो मैं यहाँ पे इन की जगह क्या लिख दूँगा? नॉट इन ठीक है। सो हम यहाँ पे नॉट इन लिख देंगे कि इन रिकॉर्ड्स को छोड़ के बाकी रिकॉर्ड्स आ जाएँ। तो अब अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो आप देखेंगे एक ही रिकॉर्ड बचा था वेबसाइट कोर्स वाले, वो आ गए हमारे पास रिकॉर्ड्स।
सर अगर पर इसमें फिर से इन्वर्टेड ब्रैकेट्स डालेंगे तब भी नहीं आएगा।
क्या चीज? दोबारा
इन्वर्टेड ब्रैकेट्स अगर डालेंगे तब भी सेम आएगा।
नहीं, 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 बेटा वो था सिंगल के लिए। अगर इक्वल टू को इक्वल टू यूज कर रहे थे सिंगल वैल्यू के साथ तो तब आपने वो ऑपरेटर डालना था, ठीक है। अब आपके पास अगर इन है यानी मल्टीपल वैल्यूज है तो फिर इन का कॉरेस्पॉन्डेंस क्या यूज होना है, not in,
Okay sir.
ठीक है। सो इक्वल टू के
सर वो कॉमा डाल के नहीं टाइप कर सकते कॉमा डाल के।
नहीं नहीं वो एरर आ जाएगा बेटा, that is not SQL syntax. वो आपको एरर आ जाएगा कि आपने एसक्यूएल सिंटेक्स गलत लिखा है, ठीक है। सो सिंटेक्स वाइज जो आपका लिखने का तरीका है वो क्या है, जो रूल है वो क्या है कि अगर मल्टीपल वैल्यूज हैं तो इन या फिर not in, clear. And अगर सिंगल वैल्यू है तो इक्वल टू या फिर not equal to, clear हो गया? क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
चलो नेक्स्ट is, next आप greater than less than operator भी यूज कर सकते हो इंडिविजुअली। जैसे मैं चाहता हूं कि मुझे उन कोर्सेज के डिटेल दिखाई जाए स्टूडेंट्स की जिन्होंने ऐसे कोर्सेज ज्वाइन किए हैं जिनकी ड्यूरेशन let's suppose two month से ज्यादा है, तो हम यहाँ पे लेस देन ग्रेटर देन लिख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ग्रेटर देन टू, ठीक है। तो इसका मतलब है मैं क्या चाहता हूँ, मुझे कौन से रिकॉर्ड दिखाए जाए जिनकी ड्यूरेशन टू से ज्यादा है, ठीक है। सो अब अगर इसको मैं रन करूंगा तो यहाँ पे देखो सिर्फ वही रिकॉर्ड आ रहे हैं, ठीक है। और आई सेट जिनकी ड्यूरेशन थ्री से ज्यादा है तो सिर्फ वही रिकॉर्ड आ रहे हैं, क्लियर, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लिखूं जिनकी ड्यूरेशन फोर से ज्यादा है और अगर मैं इसे एग्जीक्यूट करूं तो कोई रिकॉर्ड नहीं आ रहा है। तो इसका सिंपल मतलब है कि हमारे पास ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है जिसमें बच्चे ने ऐसा कोर्स ज्वाइन किया हो जिसकी ड्यूरेशन फोर मंथ से ज्यादा है। सो रिकॉर्ड ना आना और एरर आना दो अलग अलग चीजें हैं, याद रखना, ठीक है। अगर एरर आ रहा है मतलब आपने कुछ गलत लिखा है, और अगर रिकॉर्ड ब्लैंक रिकॉर्ड आ रहा है तो मतलब जो आप ढूंढ रहे हो ऐसा कोई रिकॉर्ड एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। सो ये ध्यान में रखना है। जैसे मैंने ये सर्च किया, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे सर्च करूं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, बड़े ध्यान से देखना, select star from student detail अगर मैं चेक करूं तो let's suppose मेरे पास सिक्स रोल नंबर तक है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जाके चेक करूं where roll number is equal to ten, ठीक है जी, तो मैं इसे रन करता हूँ, ठीक है। तो देखो एरर नहीं ना आ रहा क्योंकि मैंने लिखा तो ठीक है, मैंने सिंटेक्स बिल्कुल ठीक लिखा है, इस सिंटेक्स में कोई गलती नहीं है। बट जब इस सिंटेक्स को एग्जीक्यूट किया गया और कंप्यूटर जाके चेक कर रहा है कि क्या कोई ऐसा रिकॉर्ड है जो टेन रोल नंबर का है, तो उसने कहा ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है, तो ब्लैंक रो वापस आई। क्लियर है यहां तक?
ठीक है, चलो सो मैं आगे चल, ठीक है। सो ये आपका एक कंसेप्ट था कौन सा, क्यूरीज का, ठीक है। तो क्यूरीज में हम क्या लिखते हैं, जब हमें डेटा देखना हो, तो जब भी आपको डेटा व्यू करना है तो आप एसक्यूएल क्यूरीज जो है वो रन करेंगे, ठीक है, राइट। और जिस तरह का भी डेटा जिसको देखना है वो एसक्यूएल के थ्रू आप उस तरह का डेटा रिट्रीव कर सकते हो, ठीक है।
एक्सक्यूज मी सर सर जहाँ से आप कमांड्स लगा रहे हो नीचे से, यहाँ से सर सीधा ही डेटा में मॉडिफिकेशन हो सकती कोई?
हाँ जी बेटा। नहीं बेटा, यहाँ पे सिर्फ क्यूरी चलेगी। क्यूरी का मतलब है डेटा व्यू करना, मॉडिफिकेशन करना है तो उसके लिए हमारे पास अलग डायलॉग बॉक्स है, मैं वहीं पे जा रहा हूँ, ठीक है। तो क्यूरी मतलब डेटा व्यू करना, ना कि डेटा चेंजेस करने। क्लियर? पहले तो ये समझो, ठीक है। अब मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ, ठीक है जी। I am not going to save this queries. और अब मैं उस कंसेप्ट पे जा रहा हूँ जो आपने क्वेश्चन पूछे कि डेटा मॉडिफाई करना है। सो, अगर आपको डेटा मॉडिफाई करना है तो आपको यहाँ पे टूल्स पे जाना है, और टूल्स पे जाके यहाँ पे कौन सी ऑप्शन आ रही है आपके पास, एसक्यूएल, ठीक है। यहाँ पे जाके अब आपको अपनी कमांड्स एग्जीक्यूट करनी है, याद रखना। ये वो एरिया है जहाँ पे आप अपनी वो कमांड्स एसक्यूएल की लिखेंगे जहाँ पे मॉडिफिकेशन होगी। अब मॉडिफिकेशन कैसे होगी, तीन कमांड्स के थ्रू। पहली कमांड इंसर्ट, इंसर्ट मतलब जब हमने कोई नया रिकॉर्ड इंसर्ट करना है। अपडेट, अपडेट मतलब जो एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड है उसे चेंज करना है। एंड डिलीट मतलब जब हमें कोई रिकॉर्ड नहीं चाहिए। तो मैं ये तीनों कमांड्स आपको चला के दिखाने लगा हूं, इंसर्ट, अपडेट, डिलीट, ठीक है। सो सिंटेक्स देखिएगा, सबसे पहले इंसर्ट का सिंटेक्स क्या है। इंसर्ट के केस में पहले लिखना है इंसर्ट इनटू टेबल का नेम। सो हमारे पास टेबल का जो भी नाम है, अब यहाँ पे कंपलसरी है कि जब भी आप टेबल का नाम या कॉलम का नाम लिखें तो उसको डबल कोट्स में लिखना। तो यहाँ पे हमारे टेबल का नाम क्या है, स्टूडेंट अंडरस्कोर डिटेल। सो हम कह रहे हैं कि हमें स्टूडेंट अंडरस्कोर डिटेल में एक रो इंसर्ट करनी है, ठीक है जी, right, okay. Then parenthesis start, parenthesis close, और यहाँ पे हमने अपने कॉलम्स के नाम लिखने हैं, जैसे roll number, name, and then we have course, उसके बाद है हमारे पास ड्यूरेशन, उसके बाद मेरे पास था कॉन्टैक्ट नंबर, देन मेरे पास था ईमेल आईडी, ठीक है। सो बेसिकली ये मेरे पास जो है कॉलम्स है, ठीक है। सो मैं कह रहा हूँ insert into student detail, student detail table में इंसर्ट करो, और पैरेंथेसिस में हमने क्या बताने हैं, कॉलम्स के नाम जिनमें इंसर्ट करना है। उसके बाद हमने यहाँ पे बतानी है वैल्यूज, ठीक है। और फिर पैरेंथेसिस में हमने उसी सीक्वेंस में वैल्यूज देनी है। अगर तो करेक्टर है तो सिंगल कोट में, अगर करेक्टर नहीं है तो इंटीजर है तो आप डायरेक्टली भी दे सकते हो। सो लेट्स मैं कह रहा हूँ रोल नंबर सेवन, सिक्स तक थे मेरे पास, and I give it a name single quote में। लेट्स मैं नेम दे रहा हूँ लुबना, ठीक है। कोर्स लेट्स मैं लिख रहा हूँ पाइथन।
ठीक है? एंड ड्यूरेशन let's suppose हम दे रहे हैं थ्री मंथ्स कॉन्टेक्ट नंबर मैं अपनी तरफ़ से अभी कोई भी एक्स वाई जेड एंटर कर रहा हूँ। एंड ईमेल आईडी मैं दे रहा हूँ let's suppose Lubna at Gmail dot com ठीक है? एंड then semicolon ठीक है? So this is basically a command ठीक है जी, जो यूज़ होगी आपके इंसर्ट के अंदर, ठीक है? So insert into insert into table name ठीक है? टेबल नेम के बाद आपने क्या करना है? पैरेंथेसिस के अंदर अपने कॉलम्स का नाम डालना है, ठीक है जी? उसके बाद आपने लिखना है वैल्यूज़ ठीक है जी? और वैल्यूज़ के बाद आपने अपनी वैल्यूज़ देनी है, ठीक है? एंड then अब इसे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ? एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, ठीक है जी? राइट सो जैसे मैं एग्जीक्यूट करूँगा, देखो नीचे एक मैसेज आ गया command successful executed one row updated ठीक है? राइट अब अगर आप चेक करना चाहते हैं कि आपका डेटा अपडेट हुआ है कि नहीं हुआ तो there are two ways एक तो क्यूरी व्यू में चले जाओ, मैं इसको बंद कर रहा हूँ। क्यूरी व्यू में चले जाओ, ठीक है जी राइट और वहाँ पे जाके लिख लो select star from student detail so one is this way ठीक है, मैं इसको रन करता हूँ sorry so let's go to new query ठीक है। और मैं अगर सो यहाँ पे हम जाके लिख रहे हैं let's go select star from student underscore detail ठीक है? और इसे मैं एग्जीक्यूट करता हूँ तो अगर आप यहाँ पे अब देखें तो हमारे पास रिकॉर्ड आ चुका ठीक है? लुबना डेटा इंसर्ट हो चुका है, ठीक है? सो ये एक डेटा मेरे पास इंसर्ट हो चुका है सो this is one और और आप यहाँ पे जा सकते हैं टेबल्स में, ठीक है जी? नीचे आपका टेबल आ रहा है स्टूडेंट डिटेल, इसे डबल क्लिक कीजिए, ठीक है जी? आप यहाँ पे भी देखेंगे आपका रिकॉर्ड इंसर्ट हो चुका है। तो this is how you can check कि आपका डेटा इंसर्ट हुआ है कि नहीं, ठीक है? कमांड्स मैं आपको भेज दूँगा अभी आज ग्रुप में, ठीक है? सो, वो एक बार आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है? सो टूल्स पे जाना है हमने, ठीक है? एंड आफ्टर टूल्स हम लोग कहाँ पे जाएँगे? एसक्यूएल में, ठीक है? सो एसक्यूएल के अंदर, ठीक है, यहाँ पे आपने अपनी इंसर्ट कमांड लगानी है, ठीक है? जो इंसर्ट कमांड है वो मैं आपको फिर से बता देता हूँ एक सिंटेक्स में, ठीक है? उसके बाद हम नेक्स्ट कमांड पे चलते हैं। इंसर्ट इनटू टेबल नेम, जो भी आपके टेबल का नाम होगा। उसके बाद आपने कॉलम के नेम लिखने हैं, जितने भी कॉलम्स हैं आपके पास। उसके बाद आपने वैल्यूज लिखनी है और उसके बाद आपने यहाँ पे अपनी वैल्यूज देनी है, जितनी भी वैल्यूज है, ठीक है? और नेक्स्ट जो कमांड हमने लिखी थी वो भी मैं आपको ग्रुप में शेयर कर देता हूँ। This is our insert command. Now second command जो मुझे, हाँ जी बेटा,
एक्सक्यूज मी सर सर इसमें जब आपने रोल नंबर जब आपने डेटा क्रिएट किया था सर उसमें आपने रोल नंबर में कैर लिखा था। तो सर यहाँ पे अगर आप रोल नंबर में वैल्यूज में आप अल्फाबेटिकल वैल्यूज पुट कर देते तो वो एग्जीक्यूट करेगा वो।
इंटीजर लिखा था बेटा, इंटीजर, इंटीजर लिखा था।
रोल नंबर इंटीजर में था हमारा, शायद एक बार चेक कर लेते हैं। ठीक है जी, अगर आपका डेटा टाइप इंटीजर है तो आप उसमें करेक्टर स्टोर नहीं कर सकते। ठीक है जी, करेक्टर है तो आप ज़ीरो टू नाइन सिंबल भी स्टोर कर सकते हो, ए बी सी भी स्टोर कर सकते हो। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं लास्ट लेक्चर में। सो, अब मैं नेक्स्ट कमांड की तरफ़ जा रहा हूँ और फिर मैं आपकी क्यूरी पे वापस आऊँगा। ठीक है, क्योंकि अभी हमें इसको फिनिश करना है पॉइंट को। सो, अब मैं नेक्स्ट कमांड आपको सिखाने जा रहा हूँ कि डेटा मुझे अपडेट करना है। सो, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ स्टूडेंट डिटेल में, let's suppose Lubna है और लुबना का मुझे कॉन्टैक्ट नंबर डिलीट अपडेट करना है, चेंज करना है। तो लुबना का जैसे फॉर एग्जांपल रोल नंबर है सेवन, तो हम क्या कमांड लिखेंगे, go to tools and then we go to SQL और यहाँ पे हम कमांड लिखेंगे अपडेट। जब भी कोई डेटा चेंज करना है जो ऑलरेडी एंटर हो चुका है तो हमने अपडेट कमांड यूज करनी है। सो, यहाँ पे हम जा रहे हैं अपडेट और अपडेट के बाद हम यहाँ पे लिख रहे हैं टेबल का नाम। तो टेबल का नाम है स्टूडेंट अंडरस्कोर डिटेल और एज I said कि अब आपको डबल कोट्स डालने हैं, student underscore detail set. Set का मतलब जिसको अब चेंज करना है। तो अब आप कॉलम नेम बताएँगे, जैसे मुझे कॉन्टैक्ट नंबर चेंज करना है, इज इक्वल टू जो भी कॉन्टैक्ट नंबर आपको लिखना है। सो let's suppose मैं लिख रहा हूँ one two three four five six seven eight nine, let's suppose अभी ये लिख रहा हूँ मैं, ठीक है, राइट। और इसके बाद आपको लिखना है वेयर। वेयर का मतलब किसका चेंज करना है, ठीक है जी। तो यहाँ पे बड़े ध्यान से देखना है कि आपने यूनिक वैल्यू देनी है ताकि सिर्फ उसी रिकॉर्ड का चेंज हो। तो जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ where roll number is equal to seven, यानी हम कह रहे हैं कि स्टूडेंट डिटेल टेबल को अपडेट करो। क्या अपडेट करो कि उसका जो कॉलम नंबर है कॉन्टैक्ट नंबर, उसको ये वैल्यू दे दो, ठीक है जी। किसके कॉन्टैक्ट नंबर को, जिसका रोल नंबर क्या है सेवन। सो अब अगर हम इस वैल्यू को एग्जीक्यूट करें, ठीक है जी, सो हमारे पास एक एरर आ रहा है कॉन्टैक्ट नंबर, क्योंकि मैंने कॉन्टैक्ट नंबर को डबल कोट्स में नहीं डाला। सो, अब हम इसे एग्जीक्यूट करते हैं। सो कमांड सक्सेसफुली एग्जीक्यूट, ठीक है। अब अगर मैं इसको चेक करूँ जाके टेबल में, ठीक है जी, तो आप देखोगे roll number update contact number update हो चुका है। सो अपडेट कमांड हमें यूज करनी है जब हमें एग्जिस्टिंग डेटा को क्या करना है, मॉडिफाई करना है, तब अपडेट कमांड यूज होगी, ठीक है। एंड जल्दी से अब अगर मैं इसको बंद करूँ एंड uh, हम लास्ट कमांड कंप्लीट करें, फिर हम क्वेश्चंस पे आते हैं। तो अगर मैं एसक्यूएल में जाऊँ तो अब यहाँ पे जाके लास्ट कमांड मैं सिखा रहा हूँ डिलीट, कि अगर कोई रिकॉर्ड नहीं चाहिए तो आपने कमांड यूज करनी है delete, delete from table name. जैसे मैं स्टूडेंट अंडरस्कोर डिटेल टेबल में जा रहा हूँ, किसको डिलीट करना है, वेयर, और मैं यहाँ पे जाके let's लिख रहा हूँ roll number is equal to seven. तो सेवन रोल नंबर को हमें क्या करना है, डिलीट करना है, ठीक है। सो इस कमांड को अगर मैं यहाँ पे एग्जीक्यूट करूँ, ठीक है जी, तो अब ये क्या करेगी, रोल नंबर सेवन को डिलीट कर देगी। अगर हम इसको बंद करें और टेबल में जाके इसको व्यू करें, तो आप देखेंगे roll number seven record delete हो गया। ठीक है? मैंने अभी सिर्फ़ ओवरव्यू दिया है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इन डेप्थ इसकी डिस्कशन भी करेंगे। ठीक है जी? अभी के लिए मैं रिकॉर्डिंग क्लोज कर रहा हूँ and then will go to the questions part.